कैसे हैं आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to factory data reset. So guys आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के इस डिवाइस को आप किस तरीके से Fectory Data Reset कर पाएंगे, Full Reset कर पाएंगे। अगर आपका फ़ोन यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैंग करने लगा है, बहुत ज़्यादा स्टोरेज हो गया आपके फ़ोन में फालतू का, तो अगर आप इसे रीसेट करना चाहते हैं Full Reset, तो कैसे कर पाएंगे। सो गाइज वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे आ जाना है। ओके, तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है ये अबाउट फ़ोन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है रीसेट, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर Fectory Data Reset मिल जाता है, इस पर क्लिक कर देना है। ओके, और इसके बाद यहाँ पर आपका photos, videos, contact number, email ID, सारे एप्लीकेशन यहाँ पर सब डिलीट हो जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर रीसेट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना पैटर्न ड्रॉ करना है। पैटर्न ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर आपको एक बार और फिल कर देना है यहाँ पर पैटर्न, और उसके बाद यहाँ पर आपको एक बार और ऑप्शन आ जाता है डिलीट का, रीसेट का। ओके, तो यहाँ पर रीसेट पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा। तो अभी मेरा फ़ोन यहाँ पर रीसेट होने के लिए नहीं, क्योंकि काफ़ी डाटा है मेरा इसमें, तो अभी मैं इसे रीसेट नहीं करने वाला। और अगर आपको यहाँ पर बैकअप करके रीसेट लेना है तो इसका बैकअप आप पहले ही ले लें, तब आप यहाँ पर रीसेट करें। Okay, so guys I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।